Hello everyone, this is FK mech official YouTube channel. मेरा नाम है engineer Farman Khan. ये आप लोग मेरे पास एक स्टैंडर्ड टाइप vacuum pump देख रहे हैं जो कि double stage rotary type vacuum pump है। और चूंकि मैं इसी को ही यूज़ करता हूँ, क्यों यूज़ करता हूँ? ताकि refrigerator या air conditioner को मैं deeply vacuum कर सकूँ। और refrigerator या air conditioner को deeply vacuum क्यों करना चाहिए और कितना तक deep vacuum होता है, ये सारा सब कुछ आज इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। आखिर में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि deeply vacuum करने के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं। सो प्लीज़ अगर मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लिया करें। अगर चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। सो, मैं आप लोगों को बताता चलूँ फर्स्ट ऑफ ऑल कि deeply vacuum करने के लिए आपको कौन कौन सी चीज़ें जो है वो ज़रूरी हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपके पास एक स्टैंडर्ड टाइप vacuum pump होना चाहिए। अगर डबल स्टेज है तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना सिंगल स्टेज तो होना ही होना है, ठीक है। और इसके बाद आपके पास एक अदद Micron Gauge भी होना चाहिए ताकि आप deeply vacuum को अच्छी तरह से ऑब्जर्व कर सकें, क्योंकि Micron Gauge ही एक ऐसा गेज है जिसे आप deep vacuum देख सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास एक गेज मैनिफोल्ड भी अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो फिर आप सिर्फ Micron Gauge से ही काम चला सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ आप लोगों को मैंने शो करवाने के लिए कि vacuum को आपने आ, किस तरह देखना है कि अभी हो चुका है या नहीं हो चुका, इसलिए मैंने गेज मैनिफोल्ड भी लगाया हुआ है। और साथ ही साथ चूँकि इस यूनिट के अंदर इस वक्त रेफ्रिजरेंट मौजूद है जो आप लोगों को ये ट्रेनर दिखाई दे रहा है, तो इस वजह से मैंने ट्रेनर की बजाय इस सिलेंडर को ही vacuum करना है ताकि सिर्फ आपको एक प्रैक्टिकल दिखा सकूं। सो गेज मैनिफोल्ड पर भी हमें vacuum शो होगा। ये vacuum का स्केल है जो आ, ग्रीन कलर में आपको दिखाई दे रहा है, inch of murcury में है। अभी जब मैं vacuum pump को स्टार्ट करूंगा तो अब दोनों गेजेस पर, गेज मैनिफोल्ड पर भी और Micron Gauge दोनों पर जो है vacuum को देख सकेंगे। सो अभी मैं vacuum pump को मैंने ऑन किया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। इस वक्त मैं Micron Gauge पर थोड़ा सा सेटिंग कर लेता हूं ताकि इस पर भी जो हमें शो हो कि vacuum किस तरह हो रहा है। तो आप देखिए तकरीबन दस हज़ार से दस हज़ार माइक्रोन से शुरू हुआ है और अभी यही हिस्सा हिस्सा कम होता जा रहा है। इसकी वैल्यूज आप देख सकते हैं। मैं आप लोगों को थोड़ा सा करीब से दिखाना चाहूँगा। सो पहले गेज के साथ जो लगे हुए चार्जिंग हुए उसको उसको अच्छी तरह से टाइट कर लेते हैं ताकि उसमें कोई लीकेज वगैरह ना हो। सो मैंने ऑलरेडी टाइट किया है अभी।
सो यहाँ पर मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट मोड पे चलाऊंगा ताकि वीडियो का साइज़ बहुत ज़्यादा ना बने। और मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि vacuum करने के लिए कम से कम टाइम जो है वो आपको 20 मिनट तो देना ही देना होगा, ठीक है। इससे ज़्यादा आप दे सकते हैं, जितना भी अगर बड़ा कोई सिस्टम है, कोई यूनिट है तो आप उसी के मुताबिक उसको ज़्यादा टाइम भी दे सकते हैं, लेकिन कम से कम टाइम अगर छोटा भी यूनिट आप vacuum करते हैं तो कम से कम टाइम जो है वो आपने 20 मिनट्स तो इसको देना ही देना होता है। तो यहाँ पर आप गेज पर देख सकते हैं 600 से अभी थोड़ा सा कम हुआ है micron gauge पर। और ये जो माइक्रोन पर रीडिंग है ये आपको अगर deep vacuum करना है आपने तो 500 तक आना चाहिए। अगर 500 से ऊपर होगा तो इसका मतलब कि यूनिट के अंदर कहीं ना कहीं थोड़ी सी हवा या थोड़ी सी नमी ज़रूर मौजूद है, ठीक है। सो deep vacuum के लिए ज़रूरी है कि आपका जो micron gauge है वो आपको 500 माइक्रोन तक ये गेज जो है रीडिंग लेके आए। अभी चूँकि micron gauge पर vacuum जो है वो जारी है और ये तकरीबन अभी बहुत स्लो हुआ है, यानी 550 आई थिंक 550 से ये नीचे नहीं जाएगा, जो कि इसको deep vacuum नहीं कहा जा सकता। और इसकी वजह कि जो गेज मैनिफोल्ड मेरे पास लगा हुआ है ये बहुत ही पुराना है, तो हो सकता है उसके अंदर कोई बारीक सा लीकेज मौजूद हो। तो ये याद रख लें कि deep vacuum 500 माइक्रोन तक ही होना चाहिए। अगर इससे और भी डाउन होते तो ये तो और भी अच्छी बात है, लेकिन 500 तक मिनिमम होना ही चाहिए। अच्छा, ये एक refrigerator का साइकिल डायग्राम है और इसको आपने कंप्लीट refrigerator ही समझना है। मैंने सिर्फ जस्ट आप लोगों को समझाने के लिए एक छोटे छोटे पार्ट्स लगाए हुए हैं, आपने इसको कंप्लीट refrigerator ही समझना है, ठीक है। एक दूसरे डायग्राम के ज़रिए से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि अगर deep vacuum ना किया जाए किसी यूनिट को तो उसके अंदर क्या एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पैदा हो सकते हैं। अगर अच्छा vacuum होगा तो उसका एडवांटेज क्या होगा और अच्छी तरह से अगर vacuum नहीं होगा तो उसके डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं। अच्छा, इस refrigerator के साइकिल में आप देखें जो ब्लैक कलर में वैल्यूज़ मैंने आपको दिखाए हुए हैं, ये एक नॉर्मल refrigerator जो कि अच्छे से vacuum हो चुका होता है उसी की परफॉर्मेंस की ये वैल्यूज़ है। और जो रेड कलर में मैंने वैल्यूज़ आपको दिखाए हुए हैं, ये एक ऐसे refrigerator के है जिसको हम अच्छी तरह से vacuum नहीं करते और फिर उसका परफॉर्मेंस होता है। तो सबसे पहले हम ब्लैक कलर की वैल्यूज़ को देखते हैं। अच्छा, फ़र्ज़ कर लें कि इस refrigerator को हमने अच्छी तरह से deep vacuum किया हुआ है, ठीक है, तो इसका परफॉर्मेंस क्या होगा हम ये ब्लैक कलर की वैल्यूज से देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल refrigerator के कंप्रेसर का जो सक्शन प्रेशर होगा वो 10 पी एस आई जी और सक्शन टेम्परेचर होगा ये 3 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। अब इन दोनों वैल्यू से थोड़ा सा जो है ये डिफरेंट हो सकता है, यानी प्रेशर थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है, 11 पी एस आई हो सकता है, 9 पी एस आई हो सकता है। इसी तरह सक्शन टेम्परेचर जो है ये 17 डिग्री सेंटीग्रेड हो सकता है, 19 डिग्री सेंटीग्रेड हो सकता है, तो इतना थोड़ा बहुत वेरिएशन इसमें आ सकता है, ठीक है।
और इसी रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर का जो डिस्चार्ज प्रेशर है वो तकरीबन 215, 220 या 225 पीएसआई तक होगा, ठीक है। फिर जब ये रेफ्रिजरेंट कंडेंसर के अंदर जाएगा तो कंडेंसर के अंदर जितना भी हीट कंडेंसर से बाहर खारिज होगा वो 100% सिर्फ और सिर्फ रेफ्रिजरेंट का ही हीट होगा, ठीक है। और जो कंडेंसिंग प्रेशर होगा वो चूंकि वही 220, 215 और 225 पीएसआई ही होगा, तो इसका मतलब कि यानी 220 पीएसआई पर ही कंडेंसर जो है अपना कंडेंसेशन का काम करेगा, ठीक है। उसके बाद जब यही रेफ्रिजरेंट कैपिलरी ट्यूब पर से आगे जाकर इवापोरेटर के अंदर जाएगा तो इवापोरेटर के अंदर ये तकरीबन minus fifteen degree centigrade, minus sixteen या माइनस एटीन डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर जो है ये मेंटेन कर सकेगा। और इतना ही टेम्परेचर हमें रेफ्रिजरेटर के लिए बहुत ही बेस्ट है। यानी हम जब रेफ्रिजरेटर में फ्रीजिंग करते हैं या कूलिंग करते हैं उसके लिए माइनस एटीन या माइनस सेवनटीन डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर काफ़ी सूटेबल है। अच्छा, इन कंडीशन में आपका जो रेफ्रिजरेटर है वो बहुत वेल परफॉर्म करेगा और इसका जो सीओपी होगा, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होगा, वो भी बेहतरीन होगा। यानी ज़्यादा हीट ये इवापोरेटर से एब्जॉर्ब करेगा, वहाँ पे कूलिंग ज़्यादा होगा और कंप्रेसर जो है वो कम करंट जो है वो कंज्यूम करेगा, यानी नॉर्मली कंज्यूम करेगा जितना रेफ्रिजरेटर कंज्यूम करता है। अब एक दूसरा रेफ्रिजरेटर जो कि जिसको हमने deep vacuum नहीं किया है उसका परफॉर्मेंस किस तरह होगा। अगर हम इस सेम रेफ्रिजरेटर की बात कर लें तो इसमें जो रेड वैल्यूज़ हैं ये उस रेफ्रिजरेटर के हैं जिसको हम डीपली वैक्यूम नहीं करते। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होगा कि आपके कंप्रेसर का जो सक्शन प्रेशर है और डिस्चार्ज प्रेशर है वो दोनों बढ़ जाएंगे। सक्शन प्रेशर आपका 15 पीएसआई तक बढ़ जाएगा, डिस्चार्ज प्रेशर आपका तकरीबन 260 पीएसआई तक बढ़ जाएगा। इसी वजह से आपका सक्शन टेम्परेचर भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा, डिस्चार्ज टेम्परेचर भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा। सक्शन टेम्परेचर 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक, सॉरी 24 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ जाएगा, जबकि डिस्चार्ज टेम्परेचर तकरीबन 72 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ जाएगा। तो इसका मतलब कि कंप्रेसर पर से जब सक्शन टेम्परेचर और डिस्चार्ज टेम्परेचर दोनों बढ़ गए तो कंप्रेसर थोड़ा सा ओवर हीट होगा और कंप्रेसर के ओवर हीट होने की वजह से हेड प्रेशर बढ़ेगा। हेड प्रेशर के बढ़ने की वजह से आपका ये कंप्रेसर जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा करंट कंज्यूम करेगा और कभी कभार ज़्यादा ओवर हीट होने की वजह से ये ट्रिपिंग का मसला भी शुरू कर सकता है। इसकी वजह से कंप्रेसर में एक और मसला ये पैदा हो जाएगा कि जो कंप्रेसर ने पहले फी स्ट्रोक यानी एक स्ट्रोक में तकरीबन 20 ग्राम का रेफ्रिजरेंट कंप्रेस करना था, अब चूंकि इसके साथ एयर भी मौजूद है तो इस वक्त ये कंप्रेसर तकरीबन 15 ग्राम या 14 ग्राम का रेफ्रिजरेंट ही कंप्रेस करेगा। तो इस तरह कंप्रेसर का जो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी है, यानी जितना वॉल्यूम का रेफ्रिजरेंट इसने कंप्रेस करना था, अब एयर की वजह से वो थोड़ा सा कम कंप्रेस कर रहा होगा, तो इस वजह से वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी इसकी कम होती जाएगी।
अब सेकेंड नंबर पर कि कंडेंसर के अंदर इसका क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। देखें, कंडेंसर जो कि पहले तकरीबन 220 पीएसआई पर अपना कंडेंसेशन का अमल कर रहा था, अब चूंकि कंडेंसर के अंदर एयर मौजूद है तो एयर की वजह से कंडेंसर तकरीबन 260-270 पीएसआई पर अपना कंडेंसेशन का अमल करेगा और जो रेफ्रिजरेंट से हीट बाहर की तरफ खारिज होगा उसमें से 70% जो हीट होगा वो रेफ्रिजरेंट का होगा, जबकि 30% हीट जो है वो एयर का होगा। और एयर का हीट की हमारे हमें यहाँ पर कोई ज़रूरत ही नहीं है, ये वैसे ही सिस्टम के ऊपर थोड़ा सा बोझ बन जाएगा। इसके अलावा अगर कंडेंसर के अंदर एयर मौजूद होगी तो एयर का ये चूँकि एयर नॉन कंडेंसेबल है, ये कंडेंस नहीं हो सकती, तो इस वजह से ये रेफ्रिजरेंट को भी कंडेंस नहीं होने देती या बहुत ही मुश्किल से रेफ्रिजरेंट इससे कंडेंस हो पाता है। यानी रेफ्रिजरेंट जो है वो वेपर से जब लिक्विड में चेंज हो रहा होता है तो एयर जो है उसमें मुज़ाहमत पेश करती है और रेफ्रिजरेंट कहीं कंडेंसर के आखिरी हिस्से तक जाकर ही कंडेंस हो जाता है, जिससे कि जो कंडेंसेशन का अमल है वो मुतासर हो जाता है। अब कंडेंसर के बाद रेफ्रिजरेंट आगे जाकर कैपिलरी ट्यूब के अंदर ये एयर वहाँ पे भी मुज़ाहमत पेश करता है, यानी अब रेफ्रिजरेंट का जो फ़्लो है कैपिलरी ट्यूब पर से वो ही मुतासर हो जाती है। यानी कुछ मिकदार में रेफ्रिजरेंट कैपिलरी ट्यूब के अंदर से जाएगा, कुछ मिकदार में एयर जो है उसके साथ जाएगा और एयर की वजह से जो रेफ्रिजरेंट का फ़्लो है वो कम पड़ जाती है। तो इसका मतलब कि इवापोरेटर में आपका रेफ्रिजरेंट का फ़्लो ही कम आएगा। चौथे नंबर पर प्रॉब्लम एवापोरेटर को पेश आएगा, यानी एवापोरेटर के अंदर जो रेफ्रिजरेंट का प्रेशर हम 10 पीएसआई रख लेते हैं और इस पर ये तकरीबन 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर मेंटेन कर लेता है। अब चूंकि refrigerator refrigerator के साइकिल के अंदर एयर मौजूद है तो इस वजह से कैपिलरी ट्यूब के थ्रू जो रेफ्रिजरेंट फ्लो हो रहा है एवापोरेटर में वो फ्लो ही कम होगा। तो इसका मतलब कि एवापोरेटर के अंदर जो प्रेशर होगा उसमें हम धोखा खाएंगे, यानी हम समझेंगे कि जो 10 पीएसआई का प्रेशर है एवापोरेटर के अंदर ये रेफ्रिजरेंट का प्रेशर है और इसको अब सही कूलिंग करनी चाहिए। लेकिन चूंकि इसके अंदर एयर मौजूद है तो एयर की वजह से कुछ प्रेशर एयर का होगा और कुछ प्रेशर जो है वो रेफ्रिजरेंट का होगा। तो इस तरह से ओवरऑल जो कूलिंग एफिशिएंसी होगी वो हमारी कम होती जाएगी और इस वजह से जो एयर है एवापोरेटर के अंदर ये रेफ्रिजरेंट के टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा कम नहीं होने देगी। यानी अगर पहले ये माइनस फिफ्टीन डिग्री सेंटीग्रेड तक कम हो रहा था एवापोरेटर के अंदर टेम्परेचर, अब ये तकरीबन कहीं ना कहीं जाकर माइनस एट, माइनस सेवन या माइनस नाइन तक ही सिर्फ कम होता जाएगा। अब यहाँ पर हमारे टेक्नीशियन एक बहुत बड़ा मिस्टेक करते हैं कि वो रेफ्रिजरेटर के अंदर मज़ीद रेफ्रिजरेंट बढ़ा देते हैं। भाई अगर आप रेफ्रिजरेटर के अंदर मज़ीद रेफ्रिजरेंट बढ़ाएंगे तो इसका मतलब जो माइनस एट डिग्री सेंटीग्रेड भी जो एवापोरेटर के अंदर टेम्परेचर मेंटेन हो रहा है उससे भी ये टेम्परेचर जो है एवापोरेटर में बढ़ जाएगा और तकरीबन माइनस टू, माइनस थ्री या माइनस वन डिग्री सेंटीग्रेड तक आ जाएगा और इस सूरत में आपके रेफ्रिजरेटर के अंदर जो बर्फ़ बनेगा वो कच्चा सा बर्फ़ बनेगा।
तो अगर आप यूनिट का deep vacuum नहीं करेंगे तो इसका डिसएडवांटेज ये होगा कि आपका कंप्रेसर जो है वो सही तगड़ा सा करंट कंज्यूम करेगा, लेकिन आपको जो हीट ट्रांसफ़र है यानी हीट जज़ब करना है इवापोरेटर में वो बहुत ही कम मिलेगा।